आपने इतना टेस्टी, हेल्दी और न्यूट्रिशियस falooda अब तक अगर नहीं बनाया है तो इस समर सीजन में आप इसे ज़रूर बनाएं। इस falooda में एक हेल्दी ट्विस्ट देने के लिए रागी सेवैया का इस्तेमाल किया है और दूध में भी ऐसा कुछ एक ट्विस्ट दिया है जिससे ये falooda टेस्टी बनने के साथ बहुत ही न्यूट्रिशियस बनता है। नाचनी या रागी हेल्थ के लिए बहुत पौष्टिक होती है। आप इस फॉर्म में अगर बच्चों को या फैमिली मेम्बर्स को इसे खिलाएंगे तो उन्हें भी ये बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। अक्सर falooda का दूध हम चीनी मिलाकर उबालते हैं और इसमें थोड़े बहुत फ्लेवर्स मिलाते हैं। अब इस दूध को न्यूट्रिशियस बनाने के लिए हम मिलाएंगे इसमें सोक किए हुए वाटरमेलन सीड्स, काजू, पिस्ता, खसखस और कुछ बादाम। इन्हें मैंने तीन से चार घंटे के लिए पानी में भिगोकर रख लिया था। इन्हें पीसने से पहले बादाम के छिलके निकाल लेंगे। ये हो गया है। अब इन्हें ट्रांसफ़र कर लेंगे एक मिक्सर जार में और कम से कम पानी मिलाकर इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे और फिलहाल के लिए थोड़ी देर के लिए साइड में रख लेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में हम दूध को उबाल लेंगे। तो यहाँ मैं ले रही हूँ एक लीटर फुल क्रीम दूध। इस दूध को गाढ़ा होने तक या आधी क्वांटिटी रह जाने तक पकाना है, तभी इसका टेस्ट तो अच्छा आएगा ही और falooda के लेयर एक के ऊपर एक सेट होंगे। अगर दूध पतला रह गया तो सारे इंग्रेडिएंट्स आपस में मिक्स हो जाएंगे और आपका falooda गड़बड़ falooda बन जाएगा। ये देखिए, दस मिनट में दूध जब थोड़ा गाढ़ा हो जाए तब इसमें हम नट्स एंड सीड की पेस्ट मिलाकर इसे उबाल लेंगे। इस पेस्ट से एक बहुत अच्छा टेस्ट तो आएगा ही, पर इससे दूध थोड़ा गाढ़ा भी बन जाएगा। गर्मियों में अक्सर बच्चे ठंडा पीने की जिद करते हैं तो हम मम्मी लोग उन्हें इस प्रकार हेल्दी ट्विस्ट देकर खुश कर सकते हैं। अब दो बातों का ध्यान रखना होगा। पहले तो ये कि एक मोटे तले की कढ़ाई यूज़ करें और पेस्ट मिलाने के बाद गैस एकदम धीमी आंच पर रखकर कंटिन्यूसली चलाते हुए इस मिक्सचर को पाँच मिनट उबाल लें, ताकि पेस्ट भी दूध के साथ अच्छे से पक जाएगी और नीचे से वो जलेगी भी नहीं। अब अपने टेस्ट के अनुसार इसमें चीनी मिला लेंगे। मैं यहाँ छः से सात टेबलस्पून मिला रही हूँ। इससे दूध बहुत ज़्यादा मीठा तो नहीं बनेगा, तो आप इतनी चीनी मिला सकते हो। चीनी के साथ दूध को पाँच मिनट पका लेंगे और इसी पैन में हम इसे पंखे के नीचे रखकर ठंडा करने रख देंगे। आज मैं आपको falooda की सेवाई कस्टर्ड पाउडर से भी बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए हम आधा कप कस्टर्ड का पाउडर लेंगे और ये ब्लैंड ना लगे इसलिए मिलाएंगे हम इसमें दो टेबलस्पून चीनी। आधा कप पानी मिलाकर एक लम्प फ्री घोल बना लेंगे। ध्यान रहे अभी गैस ऑफ ही रखनी है। इसके बाद जब ये बन जाए तो फिर से आधा कप पानी मिला लेंगे और अब गैस ऑन करके इसे पका लेंगे। स्वाद के लिए मैं थोड़ा सा नमक मिला लूँगी और लगातार चलाते हुए इसे पका लेंगे। दो तीन मिनट में ही आप देख सकते हो कि इस प्रकार से लम्स बनने लगेंगे। लगातार चलाते हुए इसे पका लेंगे और ये मिक्सचर एकदम स्मूथ और ट्रांसपेरेंट बन जाएगा। मैं ये क्लिप आपको बिना एडिट किए फास्ट प्ले करके दिखा रही हूँ।
आप देख सकते हो कि चार पाँच मिनट में ये मिक्सचर कढ़ाई को छोड़ने लगा है और अगर आप स्पून में इसे उठाने की कोशिश करेंगे तो ये नीचे नहीं गिरता है। जब ये स्टेज आ जाए तो फटाफट सेव मेकर मशीन में इस मिक्सचर को भर लेंगे। बस ध्यान रखना होगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है। आज एक हेल्दी ट्विस्ट के लिए हम रागी की सेवैयाँ भी बना लेंगे। मैंने जिस फ्लेवर के कॉम्बिनेशन में इसे बनाया है, पता ही नहीं चलता कि falooda में रागी की सेवई है। सारे फ्लेवर्स अच्छे से ब्लेंड हो जाते हैं। ये देखिए, ये कस्टर्ड की सेवैयाँ तैयार है। ये इन्हें सेट होने के लिए 20 मिनट पानी में छोड़ देंगे और रागी की सेवैयाँ बना लेंगे। तो इस प्रकार की रागी सेवई यूज़ करेंगे। यूजुअली हम वाइट वाली सेवई उपमा और खीर बनाने के लिए यूज़ करते हैं। आजकल सब लोग हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं और इस प्रकार की रागी सेवई अब आसानी से मिल जाती है। हमें इन रागी सेवइयों को उबलते हुए पानी में बस 30 से 40 सेकंड पकाकर निकाल लेना है। अब इसे ठंडे पानी से ज़रूर धो ले ताकि कुकिंग प्रोसेस स्टॉप हो जाए। आप जब इसे फालूदे में मिक्स करेंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि इसमें रागी सेवई मिक्स की है। ये दूध के साथ अच्छे से ब्लेंड कैसे होती है, ये आप आगे वीडियो में ज़रूर देखिए। फिलहाल इन्हें बोल में निकालकर अपने दो अलग अलग फ्लेवर्स के falooda असेंबल कर लेंगे। यहाँ मैंने सब्जा के बीज दो घंटे पानी में भिगो कर रख लिए थे। इन्हें बेसल सीड्स भी कहा जाता है और ये तासीर में ठंडे होते हैं और गर्मियों में बॉडी कूलिंग के लिए इनका सेवन करना अच्छा होता है। तो चलिए पहले बनाते हैं royal falooda, वो भी पुरानी दिल्ली में मिलता है उसी स्टाइल में। अपने मनपसंद ग्लास में लगाएँगे हम रोज सिरप, फिर इसमें मिलाएँगे दो स्पून भरकर सब्जा के बीज। जितना क्रंची चीज़ें इसमें मिलाएँगे उतनी ही फिलिंग ये falooda बनता जाएगा। क्योंकि इसे हम खाएँगे भी और पिएँगे भी तो एक ग्लास से ही पेट भर जाएगा और मज़ा भी आ जाएगा। यहाँ मैं टूटी फ्रूटी और काजू बादाम भी मिला लिए हैं। अब इसमें मिलाएँगे आधा केला, इसे स्किप ना करें, it's like a surprise when you serve it. अब जाएगा वेनिला फ्लेवर का आइसक्रीम। बीच में आइसक्रीम लगा लेने से falooda लास्ट बाइट तक ठंडा रहता है। अब बारी आती है ठंडा ठंडा दूध मिलाने की। इसके ऊपर लगाएँगे हम सब्जा के बीज और फिर अपनी लगाएँगे falooda सेवाई। स्वाद बढ़ाने के लिए इस पर ड्रिजल करेंगे हम रोज सिरप और थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए हम कलरफुल टूटी फ्रूटी और एक प्यारी सी चेरी लगाकर अपना ये royal falooda तैयार है। लग रहा है ना ये एकदम टेम्पटिंग। अब किसी का भी इंतजार किए बिना लंबा स्पून लेकर अच्छे से मिक्स करना है और क्या, बस falooda को जी भर के एंजॉय कीजिए। नेक्स्ट बनाएँगे हम मैंगो केसर पिस्ता falooda. यहाँ मेरे पास अल्फांसो मैंगो का पल्प है, वो मिला लेंगे। सेकेंड लेयर लगाएँगे दो बड़े चम्मच सब्जा के बीज और इसके ऊपर भी हम लगाएँगे थोड़ा सा रोज सिरप। बस ध्यान रहे कि ये रूह अफ़ज़ा नहीं है। इस सिरप से टेस्ट तो अच्छी लगती है पर falooda देखने में भी बहुत ही टेम्पटिंग लगता है। अब दो चम्मच सिरप मिलाने के बाद इसमें ऐड करेंगे वेनिला आइसक्रीम और अब तीन से चार बड़े चम्मच भरकर रागी मतलब नाचनी की सेवई मिला लेंगे। इसे टॉप अप करेंगे दूध से।
आगे वीडियो में आप देख सकते हो कि ये सेवई दूध में कितने अच्छे से ब्लेंड हो जाती है। क्रंच के लिए मिलाएंगे काजू, बादाम और लास्ट में मिलाएंगे एक बड़ा स्कूप केसर पिस्ता आइसक्रीम का। इतने सारे फ्लेवर्स है इस falooda में कि खाने में मज़ा ही आ जाता है। ड्रिजल करेंगे रोज़ सिरप और टूटी फ्रूटी और चेरी लगाकर ये तैयार है। ये टेस्ट में बेस्ट है और हेल्दी भी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करेंगे ऐसी उम्मीद है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।